This channel does not promote or encourage any illegal activities. All contents provided by this channel is meant for educational purpose only.
Hello guys, तो कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं कि आप अपने घरों में सेफ होंगे, सिक्योर होंगे। तो पहले तो यार देखो, सॉरी बहुत टाइम से कोई नई वीडियो नहीं आई है चैनल पे। तो आज हम इस वीडियो में SQL injection के बारे में सीखेंगे। तो पिछली वीडियो में हमने डेटाबेसेस को अटैक करने के बारे में देखा, और पर उसको इन डेप्थ समझने के लिए हमें आज इस वीडियो में SQL injection को अच्छे से डीपली उसको समझेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं और चलते हैं अपनी कंप्यूटर स्क्रीन के ऊपर। तो पहले तो देखते हैं कि ये जो हम इतनी देर से SQL कर रहे हैं, जो SQL injection है वो होता क्या है। देखो यार, हमें इतना तो पता है कि ये कुछ क्वेरी से रिलेटेड है, जो कि हमने पिछली वीडियोस में भी देखा था। तो पहले इसको थोड़ा समझ लेते हैं। मान लो कि यार हमें एक वेबसाइट में लॉगिन करना है। तो जैसे कि आपके सामने अभी ये एक लॉगिन पेज है और इसमें ये हमें अपनी लॉगिन डिटेल्स मांग रहा है। तो हम ट्राई करते हैं इसमें लॉगिन करने के लिए। तो हम यूज़र नेम में डाल देते हैं यूज़र और पासवर्ड में पास। पर हमारे सामने तो ये दिख रहा है कि वेबसाइट पे हम पासवर्ड और यूज़र नेम डाल रहे हैं, पर यार बैक एंड पे क्या हो रहा है ये हमें अभी थोड़ी पता है। तो अभी इसके बैक एंड पे चलते हैं और देखते हैं पीछे क्या क्वेरीज चल रही है। अभी जो ये क्वेरीज है ये ज़रूरी नहीं कि इसी हिसाब से चल रही हो, बट हम एक जस्ट फॉर एन आइडिया हम इनको चेक कर रहे हैं कि ऐसा हो सकता है कि ताकि हमें अच्छे से हम अंडरस्टैंड कर पाए इस चीज़ को। सो यहाँ पे हमने जो लॉगिन डिटेल्स डाली थी जो कि थी यूज़र और पास, तो यहाँ पे जो लॉगिन एप्लीकेशन है वो एक क्वेरी यूज़ करेगी लॉगिन डिटेल्स पता करने के लिए कि यार ये सही भी है या गलत है, क्योंकि उसको तो लॉगिन कराना है ना। तो अगर आपका पासवर्ड गलत है तो वो क्यों लॉगिन कराएगी, तो इसलिए तो वो क्या होगा, तो इसके लिए हमने वो क्वेरी लिखी है अपने डेस्कटॉप पे ही। तो ये होगी वो क्वेरी के select user name password from users where user name is equal to user and password is equal to pass.
तो पहले तो यार जो ये यूज़र नेम और पासवर्ड है ये यूज़र के लिए इनपुट फील्ड है। तो ये क्वेरी कह रही है कि आपको वो सेलेक्ट करना है यूज़र नेम और पासवर्ड जिसमें यूज़र नेम की वैल्यू हो यूज़र और पासवर्ड की वैल्यू हो पास, जो कि हमने इनपुट की थी। अब इस क्वेरी में आप एक चीज़ नोटिस कीजिए कि हम बस एक चीज़ कंट्रोल कर पा रहे हैं जो कि है यूज़र नेम और पासवर्ड की वैल्यू। तो इससे हमें इतना तो पता चलता है कि हमें जो करना है वो इन्हीं दो वैल्यूज़ के साथ छेड़छाड़ करके करना है। ओके, तो अब तक जो हमने देखा वो देखा एक नॉर्मल इंसान के पर्सपेक्टिव से, बट अब हम ठहरे हैकर्स, तो हमें तो कुछ अलग करना ही पड़ेगा। अब हम इनपुट्स में जो कि है यूज़र नेम और पासवर्ड, इनमें हम कुछ उल्टा सीधा डालें तो क्या होगा। अब सच में कुछ उल्टा सीधा मत डाल देना, मतलब मेरा मतलब उल्टा सीधा से है कि हम क्यों ना उस एप्लीकेशन को थोड़ा कंफ्यूज करें, आखिर उसको भी तो पता चले कि उसके सामने एक हैकर है। तो आप लोग क्या करोगे, उन इनपुट फील्ड्स में डैश या फिर और 1 is equal to 1 डाल के देखो दोनों फील्ड्स में। तो अब हम चलते हैं अपनी उस क्वेरी पे जो हमने लिखी थी। अब यार देखो, इसमें जो यूज़र नेम है वो उसमें हमने इसको तो क्लोज कर दिया है और उसमें एक नया पैरामीटर डाल दिया है जो कि है और हमें इसका मतलब पता है कि और का मतलब क्या होता है। अब ये कह रहा है कि ये या तो यूज़र या फिर 1 is equal to 1। और अब यार ये तो सीधी सी बात है कि 1 is equal to 2 तो होगा नहीं, 1 is equal to 1 ही होगा ना। सो अब वो एप्लीकेशन सोचेगी कि यार इस बंदे ने बात तो सही कही है, इसका जो यूज़र नेम है वो तो ठीक नहीं है, बट 1 is equal to 1 तो होता है, इतनी मैथ तो मुझे भी आती है। अब वो समझदार बनने के लिए हम लोगों को लॉगिन करा देगी और हमने उसको पागल बना दिया। अब जो ये हमने देखा, अभी ये एक बहुत ज़्यादा बेसिक एग्जाम्पल था SQL injection का। बट यार एक बुरी खबर ये है कि आपको ये कभी नहीं मिलेगा। मतलब जहाँ तक मैंने देखा है कि इतना आसान SQL injection शायद ही मिले, क्योंकि यार देखो जो वो एप्लीकेशन डेवलप कर रहा है वो भी तो प्रोफेशनल्स है, अब वो इतनी छोटी सी गलती तो करेंगे नहीं। सो ये मिलना तो ऐसा है जैसे भगवान मिल गए हो। अब यार ये ना आपको लॉगिन पे ही मिले ज़रूरी नहीं है, ये आपको लॉगिन पे, सर्च पे, URL पे, प्रोडक्ट है कोई उसके नंबर पे, या फिर कहीं किसी रिक्वेस्ट में भी मिल सकता है उसके और पैरामीटर्स में भी मिल सकता है, जैसे कि होस्ट, यहाँ तक के यूज़र एजेंट पे भी मिल सकता है। बस आपको थोड़ी सी मेहनत करके उसको फाइंड करना है और वहाँ पे अपनी क्वेरीज लगानी है ताकि हमें पता चल जाए और एप्लीकेशन को हम फिर से एक बार पागल बना पाए। अब यार ये चीज़ें जो SQL है, SQL injection है, वो SQL का कौन सा वर्जन है उस पर भी डिपेंड करता है कि आपको कैसे उस क्वेरी को ब्रेक करना है। तो हर एक में वही सब नहीं चलेगा। अब यार पहला स्टेप तो हो गया कि आप SQL injection find कैसे करोगे, और उसके लिए आपको चेक करना पड़ेगा, जैसे अभी हमने देखा था कि हमने कैसे उस स्टेटमेंट को ब्रेक किया। सो एक बार देखते हैं कि SQL injection का हम कैसे पता लगाए कि यार इस एप्लीकेशन में SQL injection हो सकता है। तो अब उसके लिए हम उसी वेबसाइट पे चेक करेंगे, क्योंकि YouTube हमें किसी रियल साइट पे तो करने नहीं देगा, और अगर फिर भी हमने किया तो एक कम्युनिटी गाइडलाइन स्ट्राइक नाम का एक बॉम्ब हमारे चैनल पे फोड़ देगा। तो अब चलते हैं अपनी कंप्यूटर स्क्रीन पे फिर से और देखते हैं कि यार कैसे हम फाइंड करें, मतलब कैसे स्टार्ट करें। आप थोड़ा सा आइडिया ले सकते हो उससे कि आपको कैसे स्टार्ट करना है, कैसे SQL injection find करना है किसी भी नई एप्लीकेशन में जिस पे आपने कभी यूज़ नहीं की हो या फिर उसको कभी सर्फ ना किया हो, तो उसमें आप कैसे स्टार्ट करेंगे।
Is this what giving up feels like? I don't know, I don't know. Tell me have I